दोस्तों, मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि हस्त मैथुन यानी हैंड प्रैक्टिस यानी हैंड जॉब अगर ज़्यादा किया जाए तो कोई नुकसान होगा या नहीं होगा। तो आप पहली बात जान लें कि मेडिकल साइंस जो हमारी मॉडर्न एलोपैथिक साइंस है, ये कहती है कि हस्त मैथुन जो करते हैं हम लोग, आगे पीछे ऐसे करके या कुछ तो लेट के पलंग पर करते हैं, कैसे भी करिए, उससे लिंग को नुकसान नहीं पहुंचता है। पर दुर्भाग्य कुछ डॉक्टर मरीजों को मिसगाइड करने के लिए, भ्रमित करने के लिए उनको बोलते हैं कि हाथ जो बहुत टाइट हाथ करने से नसें मर जाती हैं, जो पानी भर जाता है, नसें टूट जाती दब जाती हैं, ये सब गलत धारणा है। आप सब जान लो, जो लिंग की नसें जो बनती हैं, जिस तरह से कि, और आप फोटो दिखाऊं मैं आपको, और आप इस फोटो देखिए यहाँ पे, तो ये लिंग जो की बनावट है इसी वेन से होती है और आर्टरी धमनी से होती है। अब देखिए, ये नीली वेन आ रही है और ये खून, लाल खून धमनी ले जाती है। तो ये रबर जैसी इलास्टिक होती है। आप अपना लिंग को पकड़िए, आगे पीछे जैसे मर्जी करिए, कितना भी उसे कोई नुकसान नहीं पहुंचता है। हमें याद है, हम लोग बचपन में साइकिल चलाते थे हम लोग, तो गड्ढे में कभी साइकिल जाती थी तो लिंग में चोट लग जाती थी, मोटरसाइकिल चोट लग जाती थी। अब घोड़ा जंप करता वहाँ लिंग चोट लगती है, ऊँट पे बैठे चोट लगती है। इन सबसे लिंग नसें ख़राब नहीं होती। हमें याद बचपन हम दोस्तों को कभी क्रिकेट बॉल लग जाती थी, उससे भी नस ख़राब नहीं होता है। जब तक इस लिंग में ऐसा चोट न लगे, खून आ जाए, तब तक कोई नस खराब नहीं होती है। हस्त मैथुन से कितना भी करिए, एक दिन में पाँच बार करिए, छः बार करिए, दस बार करिए, कोई नस खराब नहीं होता है। भगवान ने बड़ा अच्छा बना रखा है। और बहुत ज़्यादा करोगे, एक बार टाइट होगा, दोबारा फिर टाइट होगा, तीन बार टाइट होगा, चौबारा पाँच बार टाइट होगा, छठा बार टाइट होगा, और अति कर दोगे तो सात बार आठवीं बार टाइट होगा ही नहीं। क्या होता है, हर बार सीमेंट निकालने के बाद दोबारा टाइट होने में थोड़ा टाइम लगता है, उसे बोलते हैं रिफ्रैक्टिव पीरियड। मैंने ऐसा बॉडी सिस्टम बना रखा है कि एक बार टाइट होने के बाद, निकलने के बाद दोबारा कुछ देर बाद खड़ा होगा, और दोबारा टाइट हो गया तो तीन बार और देर बाद टाइट होगा, चौथी बार और देर बाद टाइट होगा। तो आप एक लिमिट ज़्यादा कर नहीं सकते हो। तो सीख ये मिली कि कितना भी सेक्स कर लो, इससे कोई नुकसान नहीं होता है, इससे कोई नपुंसकता नहीं आती है, ये गलत धारणा है। हाँ, और कुछ तो बहुत यंग एज में खुद तेज़ तेज़ करते, फास्ट करते हैं, फास्ट फास्ट फास्ट, तो फास्ट डिस्चार्ज की हाइट पड़ सकती है, पर लिंग में कड़ापन खराब नहीं होता है। तो I hope इसे नॉलेज मिले कि हैंड प्रैक्टिस नपुंसकता या नामर्दी नहीं करता है।